पाकस्तान विच शिरी ननकान सहब विच मुसलिम नौजवान वलों जबरीत तर्म परवर्तन करवा व्या करवाउं दे मामले विच हुन तक अदालती हुकमा तैत एक शेल्टर होम च रह रही सिख कुडी जगजीत कवर दे मामले विच हुन लहाउर दी अदालत ने उक्त कुडी जगजीत कवर दा जनम सर्टिपकेट मंगया है। एक अदालत दे हुकमा ते शेल्टर होम च रह रही है। जगजीत ने व्याहतो बाद आपना नाम आईशा रख लया है। अलाके जगजीत दे प्रा मनमोन सिंग ने इलजाम लगाया सी के हसन ने उस दी पैन नू अगवा कीता सी। जदो एक कटना हुई उस विड़े जगजीत 16 साल तों कट उमर दी सी। इस तो पहला मायो हसरताल विच डॉक्टरा ने आपनी रिपोर्ट विच कोट उन दस्या सी के जगजीत का और ना बालिग नहीं है। उस दी उमर 18 साल तो वद है। पतलवा एक मुसलिम उन्डे नार उस दा व्या करवा दिता गया। कि सिख पाइचरा बेवजा हंगामा खड़ा करदा है। तास्दिये के पाकस्तान विच गुर्दोरा नंकाना साब दे नजदीक एक सिख गरंती पगवान सिंग दी बेटी जगजीत कौर नू अगवा करके जवरन इसलाम कबूल करवाया गया सी। इस दो पहला पाकस्तान दे प्रदान मंत्री विच गुर्द कर चुके हं। पाकस्तान विच काटगिनती पाई चरा बिलकुल भी मैपूज नहीं। उन्हा ते हमली दियां खबरां भी एक सराओं दिया रहें दिया हन। अज सब तो वड़ी गल, काटगिनती पाई चरी दिया कुडिया नू जबरी अगवाक कर जब वहला पुसला के उन्हा तरम परवर्तन करवाया जा रहा है। इस पिछे एक वड़ा ग्रोश सरगर्म है, पर इस दे बावजूर सरकार बलों इस पासे कोई त्यान नहीं दिता जा रहा, काटगिनतीया उते मैफोज नहीं हन। आते हुण इस मामले विट किसे फैसले देले कोट ने जणम परमान पत्तर मंग्या है, जणम परमान पत्तर पेश होन तो बाद कोट इस मामले उते अपना अंतिम फैसला सुनाएगा के जग जीत कावर नू उक्त मुसलिम नोजवानू सौंप्या जावे या नहीं। साड़ यूटूब चैनल नूँ सब्सक्राइब करो